खिरकौन जी लेग राम केली में 14 नॉमबर सनिवार को डोल ग्यारस के परोपर दोफर में भगवान श्री कृष्ण को डोले में बिठा कर नदी किनाई लाया गया जहां भगवान श्री कृष्ण का जल्वा उजन कर ग्राम में शोभातर निकली गई ग्राम की युवाओं के मेत्र मंडल ने समस्त सेवाए दी हैं तो वहीं महिलाओं ने ग्यारस का वरत रखकर पूजन अर्चन किया भादरपत शुकलपक्ष की एकादसी को डोल ग्यारत उत्सो मनाया जाता है मानिताओं के अनुसार इस दिन भगवान क्रेश्ण के जन्म के 18 से 20 दिन बाद जल्वा पूजन किया जाता था उनके संपुर्ण कपड़ों का प्रक्षालन किया था उसी के अनुसारन में डोल ग्यारत का परव मनाया जाता है इसी कारण इसे जल जुलनी एकादसी भी कहते हैं इस दिन चंद्रमा अपनी 11 कलाओं में उचित होता है जिससे मन अती चंचल होता है इससे वश में करने के लिए इस पदमा एकादसी व्रत को रखा जाता है इस दिन भगवान विश्णू शयन करते हुए करवड बदलने की कारण परिवर्तनी एकादसी भी कहते हैं केली से रांदास साहू की रिपोर्ट जय जय्ञाड सिता है जय जय नोध में करा ले डर् announcements जय-जय जय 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 जयजरम सिता कादसी जय को, जय जय को, इसन शारहगत रेड़ लेना जय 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 2 रम सिता है हम हम जय जय जयीजरम सिता इसक्ता है मुझा डिर्णाया कि हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के करें आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भुलें